फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आपके लिए एचपीजीके के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस लेके आया हूं, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपोर्टेंट हैं। आज हम डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश की भौगोलिक स्थिति। हिमाचल प्रदेश के उत्तर में जम्मू कश्मीर, उत्तर पूर्व में तिब्बत, दक्षिण पूर्व में उत्तराखंड, दक्षिण में हरियाणा और पश्चिम में पंजाब से घिरा हुआ राज्य है। इसकी ऊंचाई 350 मीटर से 7000 मीटर है। यहां से काफी बार एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि हिमाचल प्रदेश के उत्तर में कौन सा राज्य है। हिमाचल प्रदेश के उत्तर में जम्मू कश्मीर, उत्तर पूर्व में तिब्बत तथा हिमाचल प्रदेश के दक्षिण पूर्व में उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश के दक्षिण में हरियाणा राज्य हैं तथा हिमाचल प्रदेश के पश्चिम में पंजाब राज्य हैं। हिमाचल प्रदेश की समुद्र तल से ऊंचाई 350 मीटर से 7000 मीटर है। इसकी सामान्य ऊंचाई पश्चिम से पूर्व की तरफ बढ़ती है। ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश को पुराने समय में जलंधर के नाम से भी जाना जाता था। पद्म पुराण के अनुसार जलंधर सागर और गंगा का पुत्र हैं। हिमाचल प्रदेश के तीन भौगोलिक भागों में विभाजित किया गया है। फर्स्ट है शिवालिक बाह्य हिमालय, जिसे आउटर हिमालय भी कहा जाता है। शिवालिक पर्वत श्रेणियों को मानक पर्वत के नाम से भी जाना जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस बन जाता है यहां से भी कि हिमाचल प्रदेश की शिवालिक श्रेणियों को किस नाम से जाना जाता है। हिमाचल प्रदेश की शिवालिक श्रेणियों को मानक पर्वत के नाम से भी जाना जाता है। शिवालिक का अर्थ है शिव की जटाएं। इसकी ऊंचाई इसकी ऊंचाई 350 से 1500 मीटर है। शिवालिक जो श्रेणियां हैं उनकी जो ऊंचाई है 350 मीटर से 1050 मीटर है। यहाँ लगभग 150 सेंटीमीटर से 180 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है। शिवालिक श्रेणियों में 150 सेंटीमीटर से 180 सेंटीमीटर के बीच में वर्षा होती है। नेक्स्ट है आंतरिक एवं मध्य हिमालय, जिसे इनर और मिडल हिमालय भी कहा जाता है। इसकी ऊंचाई 1500 मीटर से 4500 मीटर है। यहां क्वेश्चंस बन जाता है कि जो आंतरिक हिमालय है उसकी ऊंचाई कितनी है, 1500 मीटर से 4500 मीटर जो है इसकी ऊंचाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धौलाधार श्वेत श्रेणियां, इसे मोलक पर्वत के नाम से भी जाना जाता है। यह चंबा, मंडी और कांगड़ा में स्थित है। यहां से भी क्वेश्चंस बन जाता है कि धौलाधार पर्वत श्रेणियों को और किस नाम से जाना जाता है। धौलाधार पर्वत श्रेणियों को मौलक पर्वत के नाम से जाना जाता है। आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि शिवालिक श्रेणियों को मानक पर्वत के नाम से जाना जाता है और धौलाधार पर्वत श्रेणियों को मौलक पर्वत के नाम से जाना जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, यहां से काफी बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है, महान हिमालय, जिसे ग्रेटर हिमालय भी कहा जाता है। जास्कर श्रेणियां ट्रांस हिमालय का एक भाग है। यह स्पीति और किन्नौर को तिब्बत से अलग करती हैं। यह क्वेश्चंस भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि तिब्बत और सॉरी स्पीति और किन्नौर को तिब्बत से कौन सी श्रेणियां अलग करती हैं, तो जास्कर श्रेणियां जो हैं स्पीति और किन्नौर को तिब्बत से अलग करती हैं। हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी सीला जो है इन्हीं श्रेणियों में शामिल है। हिमाचल प्रदेश की जो सबसे ऊंची चोटी है शीला, सात हजार छब्बीस मीटर की ऊंचाई उसकी है। यहां वर्षा बहुत कम होती है, यह बर्फ से ढका रहता है। जो जास्कर श्रेणियां हैं वह बर्फ से ढकी रहती हैं और वर्षा यहाँ पे बहुत कम होती है ग्रेटर हिमालय में। हिमालय को एशिया का मौसम विज्ञान मौसम निर्माता भी कहा जाता है। हिमालय को एशिया का मौसम निर्माता भी कहा जाता है। धर्मशाला हिमाचल प्रदेश का सबसे अधिक वर्षा वाला क्षेत्र है तथा देश का दूसरा स्थान स्थान पर है। यहां पर 340 सेंटीमीटर की औसत वर्षा होती है, जबकि स्पीति में हिमाचल प्रदेश के सबसे कम वर्षा होती है। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश को भौगोलिक आधार पर पांच भागों में विभाजित किया गया है। हिमालय में सबसे अधिक वर्षा दक्षिण पश्चिमी मानसून से होती है। जो भारत है वहां भी वर्षा सबसे अधिक कौन से मानसून से होती है? दक्षिण पश्चिमी मानसून से भारत में भी वर्षा सबसे अधिक होती है और हिमालय भी, हिमालय में भी सबसे अधिक वर्षा दक्षिण पश्चिमी मानसून से होती है। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश का प्रशासनिक इतिहास। हिमाचल प्रदेश का जो क्षेत्रफल है पचुंजा हजार छह सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर हिमाचल प्रदेश का क्षेत्रफल है। हिमाचल प्रदेश का सबसे छोटा जिला क्षेत्रफल के अनुसार हमीरपुर है। कुल क्षेत्रफल का 2.01% जो है हमीरपुर के अकॉर्डिंग आता है। सबसे बड़ा जिला लाहौल स्पीति है। कुल क्षेत्रफल का 24.85% जो है लाहौल स्पीति जिले के अकॉर्डिंग आता है। हिमाचल प्रदेश में जनसंख्या भारत की जनसंख्या का 0.7% हिस्सा है। हिमाचल प्रदेश का गठन 15 अप्रैल 1948 को हुआ। 15 अप्रैल 1948 को हिमाचल प्रदेश को मुख्य युक्त प्रांत बनाया गया, जब पंजाब और शिमला की 30 भूत भूतपूर्व रियासतों को मिलाया गया। हिमाचल प्रदेश का जो निर्माण हुआ है, हिमाचल प्रदेश की स्थापना 15 अप्रैल 1948 को हुई है। यहां से भी काफी बार एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि हिमाचल प्रदेश को कब मुख्य युक्त बनाया गया, तो 15 अप्रैल 1948 को हिमाचल प्रदेश को मुख्य युक्त बनाया गया और 30 रियासतों को मिलाकर जो है हिमाचल प्रदेश का निर्माण किया गया। नेक्स्ट है, इस तरह सताईस हजार एक सौ उनहत्तर वर्ष वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल व नौ लाख पैंतीस हजार की जनसंख्या वाले चंबा, महासू, मंडी और सिरमौर जिले का निर्माण हुआ। जब हिमाचल प्रदेश का निर्माण हुआ 15 अप्रैल 1948 को, तो हिमाचल प्रदेश में चार जिलों का गठन किया गया। चंबा, महासू, मंडी और सिरमौर जिले को मिलाकर हिमाचल प्रदेश का निर्माण किया गया। उन्नीस सौ इक्यावन में हिमाचल प्रदेश पार्ट सी राज्य बन गया तथा 1956 तक रहा। यहां से भी काफी बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि हिमाचल प्रदेश पार्ट सी राज्य कब बना। 1956 में हिमाचल प्रदेश पार्ट सी राज्य बना और हिमाचल प्रदेश जो है पार्ट सी राज्य कब तक रहा। आई थिंक यहाँ पे गलत है क्योंकि हिमाचल प्रदेश जो है पार्ट सी राज्य उन्नीस सौ तिरपन तक रहा। नेक्स्ट है, 1 जुलाई उन्नीस सौ चौवन को बिलासपुर जिले को हिमाचल प्रदेश में मिलाया गया। यह हिमाचल प्रदेश का पांचवां जिला बना। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश 1956 से 25 जनवरी 1971 तक केंद्र शासित प्रदेश रहा। यहां से भी काफी बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा कब दिया गया, तो 1956 को हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया था। और हिमाचल प्रदेश कब तक केंद्र शासित प्रदेश रहा? 25 जनवरी 1971 तक हिमाचल प्रदेश केंद्र शासित प्रदेश रहा और 25 जनवरी 1971 को ही हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया और यह देश का 18वां राज्य बना। नेक्स्ट है, उन्नीस सौ सत्तावन में ठाकुर करम सिंह की अध्यक्षता में क्षेत्रीय परिषद का निर्माण हुआ। 1 मई 1960 को महासू जिले की चीनी तहसील व रामपुर के चौदह गांव को चौदह गांव को अलग करके किन्नौर जिला बनाया गया तथा यह हिमाचल प्रदेश का छठा जिला बना। नेक्स्ट है, 1 नवंबर 1966 में पंजाब का पुनर्गठन किया गया और कांगड़ा, कुल्लू, लाहौल स्पीति और शिमला को हिमाचल प्रदेश में शामिल किया गया। नेक्स्ट है, 1966 में हिमाचल प्रदेश का क्षेत्रफल 106% तथा जनसंख्या 108% बढ़ी। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस यहां से भी बन जाते हैं कि हिमाचल प्रदेश का पंजाब का जब पुनर्गठन किया गया 1966 में, तो हिमाचल प्रदेश का क्षेत्रफल कितना बढ़ा? 106% जो है हिमाचल प्रदेश का क्षेत्रफल बढ़ा और 108% हिमाचल प्रदेश की जनसंख्या बढ़ी। फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। Thank you.